हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल सनी ठाकूर ब्लोग्स में और मैं आपका दोस्त सनी ठाकूर आज एक बर फिर हाज़र हूं आपके सामने एक नए वीडियो पर रेक्शन लेकर तो गाइस आज हम दिस वीडियो पर रेक्शन है नाम है डॉक्टर येक बिंद्रा मोटिवेशन स्पेकर और वीडियो का नाम है खुन खौल उठेगा शिएद आजम भागत भाट सिंग एक डॉक्टर वेक बिंद्रा की वीडियो है जिसमें उनुने शहीद भागत सिंग राजगुरु सुपधेव के बारे में उनकी ला उन्हें पता था कि अगर देर करेंगे या ताइम की वेट करेंगेगे तो जो गाउवाले इनके इनकी फैमिली ऑप सकते हैं तो इसलिए अन्हें ून्हें दरकिके मारे पहले ही इनको फांसि देढी थी और एके लगे पाद चोरिशीर पे जो इनकी यहांगी कोशिच की थी बर जो इनकी फैमिली थी और जो गाउन वाले से उने पता लगया था तो जब वो उनकी तरफ आए तो वो उनकी आज चली बोड़ी को फेक कर वहां से भाग गये से अंग्रेज तो यह सब इनकी शहीद भगत सिंग और राजगुरु सुकदेव की जो हुआ था उनकी डात के बाद उनके उनके साथ यह सब हुआ था तो डेकते हैं वीडियो क्या बता रहे हैं विबेक बिंदरासर और वीडियो के बाद फिर दोस्तों बात करेंगे वीडियो शुरू करने से पहले आप से छोड़ी से रिक्वेस्टर फ्रेंस की अग्रे भी तक आपने यूट्यूब चैनल से इंटाकर ब्लोग सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज जागे चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा बाइल लाइकन दबाएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंस और फैमिली के साथ और क्मेंट करके मुझे बताएगे का आपको म 1907 में इनका जनम हुआ लेयालपुर नाम का गाउ लाहोर में पड़ता था आज जो की पाकिस्तान में है बाग विद्यावती कोर पिता किशन सिंग बच्पन से ही जो लाहोर में एक स्कूल था जो की बिटिश सरकार का बिटिश हुकूमत इंफ्लूइंस स्कूल था उसको ज इतना तेज के बच्पन भर में इनोंने लगब पचास किताबे स्कूल टाइम में पड़ डाली जो की अपने स्कूल से अलग किताबे थी पुलिटिकल रिफॉर्म सोशल रिफॉर्म किसी भी प्रकार के एकनॉमिक रेजीम पे जो किताबे इनका बड़ा इंटरस्ट था जो इताथी की भावना थी ना बगर संग में वो सीखना चाहिए एकाकी की भावना सिलेक्टिव लिस्नर थे हर जगे खड़े नहीं ऊठते थे उठते बैट बेट जीदर आजादी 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 ये भावनाई दोमाग में बच्पन से घुच गुज गई चोट लोग तो वहाँ पास में पड़ा कुवा था उसी में डूब गए उसी में कूच के छलांग मार के क्योंकि जनरल डायर ने जो गोलिया मारने के सपवादेश ने दिया कहते हैं कि आज भी उस कुवें से पानी निकालो तो उसमें रक्त की बूंदे मिलती है आज भी यह वहाँ से खून से भरी मिट्टी को बरतन में डाल के लिया एक बोतल में और घर में लाके इतने सुन हो गए सोचो छोटा सा बच्चा है क्योंकि इसके दिमाग में वो घुस चुका था इसकी बेहन ने पूछा क्या हुआ बता दे क्या हुआ इतनी देर से क्यों आया यह बोला यह खून मेरे उन शहीदों का है देशवासियों जिसका मैं बदला लूँगा अंग्रेजों को मार भगा इतने चोटा सा बच्चा क्या सोच रहा है कि मुझे बंदू कि इसलिए चाहिए ताकि अंग्रेजों को भगा दूँ और में 120 के आसपास गांदी को देश से बहुत ताकत बड़ा सयोग मिल रहा था गांदी इस समय पावरफुल आवाज बन चुके थे देश की जोनों ने आम जनता की आवाज को उठाया अहिंसा वाज वो क्या कहते हैं मुझे लड़ना नहीं है लड़े बिना अंग्रेजों को गोरों को भगा दूँगा नॉन कोपरेशन मूवमेंट चालो किया यह नॉन कोपरेशन मूवमेंट आपने इतिहास हिल्क्री में दरूर पढ़ा आवित थे शहीद आदम भगत सिंग उनके बचार से वो भी जॉइंट कर गए उन्हीं दुना चौरी चौरा नाम का एक सान जो कि गोरतपुर में बिहार के नजदीक आज भी पढ़ता है वहाँ पे 1922 में उससे मैं 14 साल के रहे हूंग भगत सिंग 1922 में इन्होंने एक पु वहां का जम्मिदार था अंग्रेजों से इंफ्लूइश था गुरों से उस समय उसकी जम्मिदार ने गुपतेश्वर सिंग नाम के ठानेदार को रिक्वेस्ट किया बढ़ ये बंखरा दो मेरा धंदा खतम हो जाएगा इसको बंखराओ और चौरी-चौरा में तभी पुल गोलिया हुआ में चलाई ये नहीं मानें उनौने दो चार तो गोली मार दी वहीं दो प्रदर्शन कारियों की मरती हो गई भीड और आधबबूर हो गई गुतेशोंसिक ने हावा में और कही गोलिया चलाई बोला मार तूँगा पिस सामने गोलिया चलाई वुआ के दरूगा थे ना वो, उनको तो करना था बोला मैं कहा रहा हूँ असयोग अहिंसा और तुमने इतनों को मार दिया वो दिन नॉन कोपरेशन मुव्मेंट गांदी ने वापिस लिया और जैसे मुव्मेंट वापिस लिया ये लोग परिशान हो गए भगत सिंग और उनके जितने प्रकार के उसी वचारदारा के लोग वो बोले दो दल बन गए गरम दल नरम दल गांदी का था और गरम दल भगत सिंग जैसे लोगों का था उन दों बॉल्शेविक मुव्मेंट रशिया का था उससे ये बड़े प्रभावित थे मैंने बताया ना विदेशी किताबे भी बहुप पढ़ते थे बॉल्शेविक म मुव्मेंट सक्सेस्फुल था पूरा देश को स्योग मिल गांदी ने वापिस ले लिया बोला अभी आप तयार नहीं हो आपने प्रभावित थे बट जब यह चोरी-चोरा वाला कांड हुआ और गांदी जी ने अपना साहगों दोर्वन वापिस ले लिया तो फिर भगत स कि मतलब उनकी विचार जारा से लग हो गए थे कि ऐसे बात नहीं बनेगी अगर अंग्रेजों से अपना देश वापिस चाहिए तो फिर इनके साथ इनके साथ ने बिलकुल तनके ख़़ाओना पड़ेगा और उन्हें मार के बगाना पड़ेगा पाले को पूरे ठाने को क्यों मार की खतम कर दिया गांधी ने रोक दिया पूरा अंदोलन ये लोग उस समया बोले अब लड़ना पड़ेगा और ये जो एचली ये ना हतियारों की कुरांती बाद में आई भगत सिंग की पहले विचारों की कुरांती थी उन दिनों पड़ बैठे है क्योंकि जब खाली होते थे किताब पड़ते थे और उसके बार अपने एकाकी की भावना से स्पीड आती है ध्यान दीजे कमान लर्निंग क्या है एकाकी की भावना से इसलिए तो शहीद भगत सिंग ने 23 साल की उमर तक वो सब कर दिया जो आज लगबग 90 इस साल के बाद भी हम उनको याद कर रहे हैं 1924 में ये लगबग 17 साल के थे मान ने शादी की त्यारी कर दी है ओए बेटा शादी कर ले ओए खुडी बड़ी सोनी है ओए बेटा शादी कर ले तिरू रोती खुआएगी ओए शादी कर ले तिरा ध्यान रखेगी मा बोलती रहे गई और ये क्या बोले दुलहन मेरी दुलहन नहीं होगी आजादी ही मेरी दुलहन होगी रातो रात चिठी लिखके भाग गए मा रोती थी अकेली पड़ गई क्यों ऐसा होता है कि भगत सिंग की जब बात हो तो हम चाते हैं पडूसी के बच्चे के घर पैदा हो अप 1925 में इन्होंने अभी 18 साल के उबते काकूरी कांड के त्यारी कर ली कांड को उन्होंने सफल बनाया पैसे की जरूवती अंग्रेजी खजाने को लूट लिया और लूटने के बाद अच्छा पकड़े गए उसे पकड़े गए अश्वाकुला खान और राम परसाद बिसमि की वो याद आ गई इनको बाद सर्फरोशी की तमना अब हमारे दिल में हैं देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में हैं क्या मतलब सर्फरोशी कटा लूँगा अपना सर ये मेरी तमना है और तेरी बादू में कातिल दम कितना है मेरी तमना जदा बढ़ी है गला कटाने की कि तरी बाजू में ताकत कितनी है वो आके देखते हैं यद में सुना तो होगा मतलब पहचानी है यह इसको बोलते हैं विचारदारा सरफरोशी की तमन्ना अपना गला कटा लेने की तमन्ना वो ज़्यादा बड़ी है कि तेरे बाजू में जोर मेरी कतल करने का बाजूरू कातल में है दुशेरा ग्राउंड में चले गए लिखने में बहुत तेज़ वगा करते थे उन दुन पत्रिकाओं में अखबारों में ये लेक लिखा करते थे सोशल रिफॉर्म्स के बारे में अंग्रेजी हुकूमों की खिलाफ कभी अपने नाम से कभी बे नामी लेक लिखा करते थे और ये वहाँ जाके परचे बाटने लगे दुशेरा ग्राउंड में हजारों की भीड होती है अपनी टीम तैयार करनी है इनको लोग जोडने हैं अंग्रेजी हुकूमों की खिलाफ परचे बाटते पकड़े गए वहाँ बंखोड के भाग में लगे फिर पकड़े गए और इस बाहर इससे अच्छा कोट जानती थी कि इसको छोड़ना नहीं है पुलिस जानती थी अंग्रेजी हुकूमत छोड़ना नहीं है जब बेल की बात करी साथ हजार रुपे मांग लिए ये साथ हजार रुपे थोड़ा सा मैं चाहता हूँ आज वीवर्स को कि विजूलाइज करो आज के साथ हजार रुपे नहीं नबे साल पहले के साथ हजार रुपे कितने ही कितने खेत बेचके वो जमानत दे के इनको बाहर नकाला ये अगली तैयारी में लग गए 1928 में जब लगबग 20 साल के थे लाला लाचपत राए जो की थे तो इनके गुरू के समान लेकिन विचार धारा में फरक था लाला लाचपत राए नरम दलके थे ये गरम दलके थे उन्होंने ने कन्विंस कर लिया कि साइमन कमिशन के खिलाफ हम नारे बाजी करेंगे लाहर में ऐसी नारे बाजी करेंगे कि साइमन कमिशन वापिस जाओ वापिस जाओ वापिस जाओ वापिस जाओ बिना हतियार के करेंगे ये लाला लाचपत राएगे कहने पे आ तो गए लेकिन वहाँ पुलिस वालों ने इन पे इतना लाठी चार्ज किया इतना लाठी चार्ज किया लाला लाजपत राई को कई छोटे आई और उसके बाद हस्पताल में उनका इलाज के दुरान दिहान थो गया वो बोले थे के मेरी मौत ब्रिटिश सरकार की ताबूत पे आखली कील साबित होगी बगर सिंग राजगुरू जैबोपाल चंदर शेकर हाला कि लाला लाजपत राई को पसंद नहीं करते थे विचारजारा में लेकिन उनकी मौत से आहत बहुत हो चुके थे बोले पिता समान हमारे इनकी मौत का बदला तो लेना पड़ेगा जेम्स स्कॉट जिसने ये मारने का आदेश दिया था उसको गोली मारेंगे अब हम चारों ने तैयारी कर ली वहां कोतवाली के सामने लाहौर में चारों ने अपनी जगे बना ली और स्कॉट के बाहर निकलने का थाने से इ गोली चला दी एक गोली मारी इसको यहां भगत सिंग भाग के आए तीन गोली सर में और मार दी इंशोर कर दिया खतम कर दे पीछे से एक वहीं थानेदार हिंदुस्तानी था वह भागते वए आया था उससमें बोला चंदरशेकर आ जा दे तो उचको नहीं मारना चाहते त लेकिन क्योंकि वो पुलिश के इंफ्लूइस्में बिटे सरकार के था उसको भी गोली मारके यह भाग गए दिये भी कॉलिश था वहां पे उसकी बिल्डिंग के पीछे से क्योंकि वहां इंकी चलती थी बुछ चुपते चुपते भाग के निकल गए अब धर पकर चालू ह इन्हों ने क्या कि अगले दिन अभी यह रुके नहीं अगले दिन परचे लेके लाल सियाही से लिख डाला पूरे लाूपपचि यह ना पक्ड़ना है इन्होंने लाहोर से भागने की योजना बनाई उस समय भगवती चरण वोरा की पत्नी दुर्गा भावी ये उनके पास गए राजगुरू और भगत सिंग और उनको मना लिया कि वो इनकी पत्नी का रोल निभाई थोड़ी देर के लिए और हालकी सरदार थे य पगड़ी हटाई बाल काट लिये और बढ़िया सी हैट अंग्रेजी पाशाक पहने ओर पुरा फुल लेंद सूट है ना टाय लगा के अंग्रेजों की तरह है और दुर्गा भावी को साथ में अपनी पत्नी और वहां पे जाकर के रेल वेक्टेशन पे पहुंचे अच्छ के भटिंडा के रास्ते कलकत्ता की ट्रेन पकड़ ली और निकल गए ब्रिटिश सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों से ये बहुत दुखी थे परिशानते उसके खिलाव आवाज उठा रहे थे ब्रिटिशर सुन नहीं रहे थे फ्रेंच रेविल्यूशन के दुरान और लू इंटेंसिटी का बॉंम तैयार किया और कुछ पर्चे लिके वहाँ पे और अचानक वहाँ पर जाके असेम्बली में पहुंच गए खाली जगह ढूनदी और वही बॉंम फ्हेट दिया लू इंटेंसिटी का बॉंम प्ता किसी को नुकसान ना पहुंचे दुए का गुबार में भाग के निकल सकते थे चाहते तो चुप चाप वहां से चले जाते लेकिन वहां गायब हो जाते कोई पकड़ नहीं पाता लेकिन जान बूच के वही चिल जाना इंकलाब जिन्दाबाद और जाके अपने आपको पकड़वा दिया कि ले लो मुझको ये एक ऐसा लड़का था सब को जीना पसंद है और मौत भी सब की आनी है ये वो लड़का था जो अपनी डेथ को डिजाइन कर रहा था ये चाहता था कि आप मुझे अंग्रेजी हुकूमत पकड़ ले क्योंकि हो सकता है महर थंडा होने वाला है सोचिए एक एकिस साल का लड़का अप अपनी डेथ को डिजाइन करने जा रहा है शहीद होने जा रहा है किता है मुझे को पकड़ो और मैं तो वैसे ही आपकी हुकूमत मुझे को गोली मार दो मुझे को गोली मार दो इसको फासी की सजा सुनाई गई इन दोनों को अब इनका लगबग दो साल का कारावास था पर आपके थे बर्तन ठीक नहीं थे खाना ठीक नहीं था रोष्णी की सुविदा नहीं बिजली कोई था नहीं खिड़की हुआ नहीं करती थी इतना बुरा हाल इन्हों ने उसके खिलाब अंदर आंदोलंग चालू कर दिया अच्छा अंग्रेज इन से घबरा गए थे बुरहार चार दिन चार दिन चौसर दिन तक नहीं खाए करांती कारी यतीन दरदास उससे में शहीद हो गए चुकि इतना कमजोर इतना कमजोर भागत सिंगा वजन रोज का मुता जाला था अंग्रेज घबरा रहे थे लेकिन ये असल में क्या है ना इनको अच्छा उसके बाद भी ह अच्छे हैं अंग्रेजों को घुटने टेकने पड़े हार मान गई इनकी दिनों ये कहीं लेख भी लिखते थे निका कहते थे अंदर भी आंदोलन चलाऊंगा और लिख लिख के बाहर भी आंदोलन चलाऊंगा इन्होंने एक इंस्ट्रक्शन दी ती जेल में मुझ से पारे कंट्री के उससे में हारे को एचेस आरे इनोंने कर दिया सोशलिस्ट रिफॉर्म अपने मुव्मेंट को बना दिया देखते ही देखते तीन सो किताबे और पर डाली और तीन हजार पनने लिख भी डाले आज उसको बात बाहर भीजते थे उसको आज उनमें से कुछ ह और कुछ नहीं है कहते तो थे कि ये एक नास्तिक है लेकिन भगवत गीता की छोटी किताब और स्वामी विवेकानन का चितर जेब में जरूर रखते थे जेल में भी किताबे पढ़ने की दिवानगी को लेके अंग्रेज भी बड़े परेशान हो चुके थे कारल मार्क्स औ अब इनको फासी की सदा दे दी गई ये क्या कहते थे मैं एक ऐसा पागल हूँ जो जेल में भी आजाद हूँ जब इनको इसे पूछा गया तो मारी आखरी ख्वाइश क्या है किते मैं लेनिन की बायोग्राफी पूरी पढ़ना चाहता हूँ लेनिन की बायोग्राफी पढ पढ़ने पढ़के ही उठे चौबिस मार्च की तारीक मकरर की गई इनकी फासी के लिए और जैसे जैसे फासी के दिन नजदीक आने लगे किसी को पता लगे ना कि उसके मौत का समय आने वाला है उसकी घबराफ बढ़ जाती है उसकी और टेंशन उसका आदा वजन वैसी ख यह पहली बार ऐसा हुआ कि फासी का समय जो सुबह का होता है केवल इन तीनों के चकर में 23 मार्च को अच्छानक आनन फानन में इनको रात को बुला लिया गया कि तुम्हें फासी दी जाएगी इन्होंने प्रेम से मुश्कुराते वे बोला पे सर पे कपड़ा मत बानना औ गले पे जूल गए गर्व है मुझे कि मैं ऐसे देश में जर्म लिया जहां अमर शहीद भगत सिंग आये थे लेकिन मुझे दुख है कि आज भी कई मूर्ख बेवकूफ इतिहासकार अपनी हिस्टी की किताब उठा के देख ले ना इनको शहीद का दरजा नहीं देते इनको आतंकवादी रोने लिखा हुआ है किताबों के अंदर दुख होता है मुझे हमारे गांधी को राष्टर पिता माना मुझे कोई तकलीफ नहीं है गांधी को राष्टर पिता फादर अक्रेशन सब मुझे मुझे कोई तकलीफ नहीं पर क्या भगत सिंग को हम राष्टर किताबों में इनको शहीद नहीं माना जाता है आतंकवादी माना जाता है आप मेरा साथ दीजिए और वीडियो को शेयर करिए सही लोगों तक मुचाईए ताकि इस आवाज को उठाएं और क्यों ना हम इनको राष्ट्र पुत्र की उपादी दिलाएं मैं खुद अपने सारे तो दोस्तों ये थी वीडियो दोक्टर वेक बिंद्राकी जो ने भागत सिंग पर बनाई थी बहुत ही मोटिवेशनल और अच्छी वीडियो हुआ है इसमें ऐसा सुनने को भी आता है कि मतलब ये शाइड डिबेट है कि जो महात्मा गांजी थे वो चाहते तो भागत सिंग राजगुर सुद्यव की फा वेक बिंद्राकी जो इतनी मोटिवेशनल भी वीडियो बनाते हैं और उनकी वीडियो देखके तो इतना अच्छा वह मतलब एक्साइट कर देते हैं एक दम इंसान वह प्रेहना से भर जाता है तो ऐसी वीडियो तो उन्हें बहुत बनाई है हम आगे भी उन पर और वीडि दुबाईएगा मिलता हूं आप से नहीं वीडियो में तो तो अपना दियान दखेगा गुडबाए आप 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 आप